बीएसपी सांसद दानिश अली पर संसद में BJP सांसद Ramesh Bidhuri की अभद्र टिप्पणी अब तूल पकड़ती दिखाई दे रही है। दानिश अली अब खुद को धमकी दिए जाने का आरोप लगा रहे हैं। वहीं इस मामले में अब Asaduddin Owaisi ने टिप्पणी करते हुए कहा है कि वो दिन दूर नहीं जब संसद में भी मुसलमानों के साथ मॉब लिंचिंग की जाएगी। आइए ओवैसी का वो बयान सुनते हैं कि आखिरकार उन्होंने हैदराबाद की रैली में क्या कुछ कहा जिसके बाद बवाल मच गया।
एक BJP का एमपी एक मुस्लिम एमपी को बकवास, गंदगी, गाली देता है। एक दिन आएगा जब भारत की पार्लियामेंट में किसी मुसलमान का मॉब लिंचिंग हो जाएगा। धर्म संसद में गालियां दी जाती हैं मुसलमानों को, रेप की धमकियां दी जाती हैं, तो ये तो तुम्हारा नुमाइंदा है। हमारे देश के वजीर आजम, कहां गया आपका सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास?
ओवैसी दहाड़ रहे हैं,
गाली देता है, एक एक बात, क्या क्या बात बोलता है।
सरकार पर बरस रहे हैं, आवाम को चेतावनी दे रहे हैं। BJP सांसद Ramesh Bidhuri और बीएसपी सांसद दानिश अली के विवाद में एआईएमआईएम के सांसद Asaduddin Owaisi ने हैदराबाद की रैली में सख्त चेतावनी दी है।
याद रखो मेरी इस बात को, एक दिन आएगा जब भारत की पार्लियामेंट में किसी मुसलमान का मॉब लिंचिंग हो जाएगा। वो दिन दूर नहीं है अब, वो दिन दूर नहीं है, क्योंकि हिटलर की जब हुकूमत थी तो हिटलर की हुकूमत में लिखा जाता था यहूदियों से बच के रहो, ये जर्मनी के लिए खतरा है। आज यहूदी लफ्ज को निकाल दो, मुसलमान लिख दो उस पर। हमारे देश के वजीर आजम, कहां गया आपका सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास?
ओवैसी का आरोप है कि BJP के सांसद ने संसद में ऐसी बयानबाजी इसलिए की क्योंकि जनता ने उन्हें चुनकर भेजा है और जनता के मन में पिछले काफी समय से जहर भरा जा रहा है।
कि भारत की पार्लियामेंट में एक BJP का एमपी, एक मुस्लिम एमपी को बकवास, गंदगी, गाली देता है, गाली देता है, एक एक बात, मैंने क्या क्या बात बोलता है। लोग कह रहे हैं नहीं नहीं पार्लियामेंट में नहीं बोलना चाहिए था। अच्छा, पार्लियामेंट में नहीं बोलना चाहिए था।
बोले कि नहीं, उसकी जबान खराब थी। अच्छा, जबान खराब थी? अरे ये तो अवाम का नुमाइंदा है ना, तुमने इसको वोट डाला। जब अवाम इतने लोगों को मार रही है, जुनैद नसीर को जला रही है, नूह में घरों को 300 350 घरों को बगैर कानून के ड्यू प्रोसेस को फॉलो के घरों को तोड़ दिए, धर्म संसद में गालियां दी जाती हैं मुसलमानों को, रेप की धमकियां दी जाती हैं, तो ये तो तुम्हारा नुमाइंदा है। उसने गालियां दी, अच्छी जबान इस्तेमाल नहीं की उस BJP के एमपी ने।
ओवैसी ने चेतावनी भरे लहजे में कहा कि नफरत का खेल खत्म नहीं हुआ तो इसकी जद में एक दिन सभी आ जाएंगे।
अरे कब तक चलेगा नफरत ये? याद रखो, ये नफरत खत्म अगर नहीं हुआ, ये जो आग लगा रहे नफरत की आग, याद रखो ये नफरत की आग में सब आ जाएंगे। हम मरने से कभी नहीं डरे, ना कभी डरेंगे इंशाअल्लाह ताला। हम अल्लाह के नाम पर जीते और अल्लाह के नाम पर मरने वालों का नाम मुसलमान है।
सारा विवाद दिल्ली से BJP के सांसद Ramesh Bidhuri को लेकर है। गुरुवार को लोकसभा में बिधूड़ी ने बीएसपी सांसद दानिश अली के खिलाफ अमर्यादित टिप्पणी की थी, जिसके बाद स्पीकर ने लोकसभा की कार्यवाही से हटा दिया था। लेकिन विपक्ष बिधूड़ी की संसद सदस्यता खत्म करने की मांग कर रहा है। aaj tak ब्यूरो।